क्या बात है। हड्डी की प्रॉब्लम हर घर में है, हृदय की प्रॉब्लम हर घर में है, बीपी हाई लो की प्रॉब्लम हर घर में है। और ये जो है ना कैल्शियम कार्बोनेट, और वो भी 500 mg दोस्तों, जो लोग महँगा कहते हैं ना, वो बाज़ार की टेबलेट को देखिए, एक टेबलेट 10 से 12 रुपए की आती है और उसमें 500 mg नहीं होता है, डबल तिबल लेना पड़ेगा। और मैं यहाँ पर ऐसे शब्द नहीं बोलूँगा, खुद ही समझ जाइए उसमें साल्ट होता है जो बाद में क्या साइड इफ़ेक्ट डाल सकता है, या साइड इफ़ेक्ट ही नहीं है, क्योंकि पूर्णतः ऊपर राइट में हरे रंग में दे रखा है, ये आयुर्वेदिक होता है। आयुर्वेदिक का मतलब यह है कि साइड इफ़ेक्ट तो होगा ही नहीं, कुछ न कुछ ये फ़ायदा भी होगा इसके साथ और दूसरा साइड में, क्योंकि डायमंड सर आ जाएँगे तो प्लेटिनम गोल्ड तो उनके साथ दोस्त आएँगे आएँगे, राष्ट्रपति घर आ गया तो बड़े बड़े मिनिस्टर तो आएँगे ही आएँगे, प्रधानमंत्री जी घर आ गए तो बड़े बड़े मिनिस्टर तो आपके घर में आएँगे ही आएँगे। तो दोस्तों जब कैल्शियम कार्बोनेट ले लिया तो इससे हड्डियों को सुरक्षा मिलती है, इसके साथ साथ उसके सारे लाभ अपने आप आए जाएँगे। तो ये है क्या कर रहा है, ये आपकी कर रहा है help in strength bone, bones को मज़बूत करने में आपकी सहायता करता है। हड्डियाँ ही नहीं दोस्तों, हड्डियों के आसपास फैली मांसपेशियाँ, मसल्स को भी मज़बूत करता है। हर हर कोई मज़बूत दिखना चाहता, मसल्स दिखाता है आपको फैलाकर कोहनी के पास से, बिल्कुल लेकर तो देखिए वास्तव में बढ़ेगा। साथ ही साथ ही इंप्रूव करता ब्रेन फ़ंक्शन को। ये लो साहब, बाहर से आप कैल्शियम कार्बोनेट लेते हैं तो वो केवल हड्डियों को ठीक करता है, ब्लड को नहीं। ये हड्डियों के साथ ब्लड सर्कुलेशन में भी मदद कर रहा है, साथ ही साथ ब्रेन को ठीक करने की चीज़ भी इसमें डाली गई है दोस्तों, इसलिए डी थ्री लिखा गया बाद में। कहाँ रेट ज़्यादा है? आपके हड्डियों को ठीक कर रहा है, आपके खून को ठीक कर रहा है, आपके ब्रेन को ठीक कर रहा है, तीनों के गुण को मिलाए कुछ रेट ही नहीं है। मैं तो सोच रहा हूँ बनाने वाले के बच्चा क्या होगा, कहाँ से वो कलेक्शन किया होगा। लाजवाब। अगर यहाँ से मैं फिर बोलूँ तो दोस्तों ध्यान से सुनना इन चीज़ों को। कैल्शियम कार्बोनेट ये त्वचा को रूखी होने से बचाता है। देखो हड्डियों को तो कर दिया, इसके अलावा ये जो डी थ्री डाला गया ये क्या कर रहा है, त्वचा को बचाता है, ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करता है, बाल और खाल को सूखेपन से बचाता है, बेजान बाल और खाल को जानवान बनाता है, कमज़ोर बाल और खाल, बाल का मतलब होता है हेयर, खाल का मतलब है स्किन, उसमें रूखेपन को ठीक करता है, जो बेजान हो गए थे उनमें जान डालता है, जो कमज़ोर हो गए थे उनको ताकतवर बनाता है। कहाँ रेट ज़्यादा दोस्तों? और मांसपेशियों में परिशोधन करता है। ये बहुत अच्छा शब्द लगा इसमें, CaD3 का जो कम्युनिकेशन है ये परिशोधन करता है, रिपेयर करता है। बाकी और तो जो मांसपेशियों में ताकत देते हैं, और ये ताकत के साथ साथ रिपेयर कर रहा है। CaD3 का मतलब है रिपेयर भी करता है। खराब जो हो गई थी ना हल्की सी, उसको ठीक कर देगा ये। क्या लाजवाब चीज़ है, आनंद आ गया। नेक्स्ट।